Hello friends, I am Dr. Tejas V. Patel working as an interventional cardiologist at CIMS Hospital, Ahmedabad. I have done my DM super specialty from one of the most reputed college of India, Christian Medical College, Vellore. आज मैं आपको Heart Attack यानी कि दिल का दौरा, जिसको हम Myocardial Infarction बोलते हैं, उसके बारे में बताना चाहता हूँ। हार्ट की नली में ब्लॉक होने की वजह से होने वाली ये बीमारी से दुनिया भर में कई लोग पीड़ित हैं। एक अंदाज के मुताबिक इंडिया में 30 लाख से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हार्ट की बीमारी से होती है। ये बीमारी इतनी सीरियस है कि एक संशोधन में ऐसा पता चला है कि 30% पेशेंट्स Heart Attack आने के बाद हॉस्पिटल तक नहीं पहुंच पाते हैं। So it's a very emergency and very serious situation where if immediate action has not been taken, then patient can die. So quick action and fast treatment is very very important in this situation. आइए एक पेशेंट के माध्यम थ्रू इस कंडीशन को समझते हैं और इसके बारे में विस्तृत चर्चा करते हैं।
A young gentleman, 26 years old, working as an executive in IT company, came to our emergency room at the middle of the night with the complaining of severe chest pain of half an hour duration. In emergency department, soon he became unconscious and ECG was suggestive of ventricular tachycardia on the monitor. Ventricular tachycardia एक ऐसी सीरियस हार्ट कंडीशन है जिसमें हार्ट की धड़कनें 200-250 तक एबनॉर्मली बढ़ जाती है, जिसको अगर immediately कंट्रोल में नहीं कर सकते तो हार्ट का पंपिंग बंद हो जाता है और पेशेंट अपनी जान गंवा देता है। Immediately 200 joule DC shock and cardioversion was done to restore the patient's heartbeats. But another two such episodes happened in the emergency department and he was survived successfully both the times. His ECG was suggestive of ST elevation in one, lead 1 and AVL with reciprocal changes in the inferior leads. Screening echo in the emergency department was showing LV ejection fraction was 30%. Patient को इमरजेंसी angiography के लिए कैथलैब में शिफ्ट किया गया। angiography करने पर पता चला कि हार्ट की 3 में से एक नस, जो सबसे बड़ी नस होती है जिसको हम लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी बोलते हैं, उसमें 100% ब्लड क्लॉट होने की वजह से ब्लॉक आ गया था, जिसकी वजह से पेशेंट को मैसिव Heart Attack यानी कि दिल का दौरा हुआ था। Heart Attack की मुख्य सारवार, जिसको हम Primary Angioplasty बोलते हैं, जिसमें बलून और स्टेंट के जरिए 100% ब्लॉक नली को वापस खोला जाता है, उसके बारे में पेशेंट के रिलेटिव्स को समझाया गया और angioplasty की प्रक्रिया शुरू की गई। Heart Attack की angioplasty में कुछ सिलेक्टेड केसेस में हम लोग थ्रोम्बोसक्शन करते हैं। थ्रोम्बोसक्शन में हार्ट के नली के अंदर जो ब्लड क्लॉट होता है उसको स्पेशल कैथेटर के माध्यम से बाहर निकाला जाता है। थ्रोम्बोसक्शन के बाद हार्ट की नली के भीतर जो फैट की वजह से, एथेरोस्क्लेरोटिक प्रोसेस की वजह से जो प्लैक होता है, ब्लॉक होता है, उसको बलून और स्टेंट के माध्यम से वापस खोल दिया जाता है। This is the final angiography after thrombosuction and primary angioplasty, where you can see that 100% block be, has been cleared and, uh, there is excellent TIMI 3 flow with very good myocardial tissue perfusion. तो आइए समझिए Heart Attack क्या है। हमारे दिल का वजन लगभग 250 से 350 ग्राम होता है। शरीर में नियमित रक्त संचार बनाए रखने के लिए हमारा दिल किसी पंप की तरह काम करते हुए एक दिन में 1 लाख बार धड़कता है। इस पंप को सदैव चालू रखने के लिए इसमें खून की सप्लाई एक अलग रक्त वाहिना, वाहिनी के द्वारा होती है, जिसको हम कोरोनरी आर्टरी बोलते हैं। समय के साथ कोरोनरी आर्टरी की दीवारों पर cholesterol जमा होता है। इस जमाव को एथेरोस्क्लेरोसिस या plaque कहते हैं। उसके कारण कोरोनरी आर्टरी का अंदर का व्यास कम हो जाता है। इस कारण दिल के विभिन्न भागों में खून संचार कम होता है और दिल सही तरीके से काम नहीं कर पाता है। जब कोरोनरी आर्टरी ब्लॉक में अचानक से ब्लड क्लॉट जमा होने की वजह से रक्त प्रवाह 100% बंद हो जाता है, तो दिल में खून की सप्लाई बंद हो जाने की वजह से जो कंडीशन बनती है उसको दिल का दौरा या Heart Attack या Myocardial Infarction कहते हैं। ऑक्सीजन के बगैर हम लोग फ्यू मिनट से ज़्यादा ज़िंदा नहीं रह सकते हैं। उसी तरह से हार्ट को खून सप्लाई करने वाली नली में जब 100% ब्लॉक आता है तब हार्ट को ऑक्सीजन मिलना बंद हो जाता है, जिसकी वजह से हार्ट के स्नायुओं को धीरे-धीरे परमानेंट डैमेज शुरू होना चालू हो जाता है और धीरे-धीरे हार्ट फेल होने लगता है। इसीलिए Heart Attack की कंडीशन में अगर 100% ब्लॉक नली को immediately नहीं खोला जाता है तो धीरे-धीरे वो डैमेज परमानेंट हो जाता है और उसके बाद रिकवरी होना मुश्किल हो जाता है। Heart Attack होने का मुख्य कारण अस्वस्थ जीवन शैली यानी कि अनहेल्दी लाइफस्टाइल है। इसके साथ-साथ cholesterol का बढ़ना, high blood pressure, diabetes, smoking, tobacco chewing, obesity, stress, असंतुलित आहार, सेडेंटरी लाइफस्टाइल, ये सब कारण Heart Attack लाने के लिए जवाबदार हैं। Heart Attack के लक्षण क्या होते हैं, कैसे पता चले कि किसी को Heart Attack हुआ है? क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी है कि आप लक्षणों को समझ के तुरंत ही ट्रीटमेंट चालू करते हैं तो हार्ट को बचाया जा सकता है, आपकी जान को बचाई जा सकती है। Heart Attack के मुख्य लक्षण है छाती में दर्द होना, जिसको हम एंजाइना बोलते हैं। एंजाइना में छाती के मध्य भाग में या लेफ्ट साइड में सीवियर पेन होता है, जैसे छाती दब रही है ऐसा महसूस होता है। कभी-कभी पेट के ऊपर के भाग में या छाती के बीच के भाग में बर्निंग पेन यानी जलन जैसा दर्द होता है।
कभी-कभी पसीना आना एवं सांस फूलना, पेट की गैस का प्रॉब्लम होना या डकार या उल्टी होना, असामान्य गैस होना, कुछ समय के लिए बेहोश हो जा, हो जाना या असामान्य रूप से थकान होना, ये भी Heart Attack के लक्षण हो सकते हैं। Heart Attack के कोई भी लक्षण महसूस होने पे आप जो भी कर रहे हैं काम बंद करके तुरंत ही बैठ जाइए या लेट जाइए। आसपास के रिश्तेदारों या दोस्तों को सूचित करें। तुरंत ही अपने फैमिली फिजिशियन या कार्डियोलॉजिस्ट को कॉल करें और एम्बुलेंस बुलाइए ताकि आप जल्दी से अस्पताल पहुंच सके। अगर आपके घर में एस्पिरिन या डिस्प्रिन गोली है तो वो मुंह में चबा के या पानी के साथ घोल के पी जाइए। एक बात याद रखिए कि Heart Attack आने के बाद जितना जल्दी हो सके नज़दीक के अस्पताल में पहुंचना बहुत ही ज़रूरी है। Cardiological intervention during the first crucial hours can save your heart, can save your life, and that's why initial 60 minutes को हम लोग गोल्डन आवर भी कहते हैं। Heart Attack की मुख्य सारवार है हार्ट की 100% नली को, कोरोनरी आर्टरी को जितना जल्दी हो सके उतना वापस खोल देना, जो दो तरीके से संभव है। नंबर वन, Primary Angioplasty, जिसमें हृदय की नली को डायरेक्ट बलून और स्टेंट से खोला जाता है, जो Heart Attack की बेस्ट सारवार है। दूसरा, थ्रोम्बोलाइटिक थेरापी यानी कि क्लॉट ब्लस्टर इंजेक्शंस, जिसको हम थ्रोम्बोलाइसिस भी कहते हैं, जैसे स्ट्रेप्टोकाइनेस, टेनेक्टेप्लेस, रेटिप्लेस जैसे इंजेक्शंस देते हैं। अभ्यास के मुताबिक clot busters 50 to 75% cases में सक्सेसफुल होते हैं और वो भी अगर इनिशियल 6 आवर्स में दिया जाए तो। इसीलिए Heart Attack की मुख्य सारवार जो Primary Angioplasty है वो अगर अवेलेबल है तो उसी को बेस्ट माना जाता है। Primary Angioplasty की सारवार कैथलैब की सुविधा वाली अस्पताल में होती है, जहाँ पे 24 घंटे कार्डियोलॉजिस्ट की फैसिलिटी अवेलेबल है। हमारे देश में सब जगह पे Primary Angioplasty या कैथलैब की सुविधाएं उपलब्ध नहीं होती है, इसीलिए ऐसी कंडीशन में जब आप समय सर Primary Angioplasty वाली अस्पताल तक नहीं पहुंच पाते हैं, तब आपके लिए pharmaco invasive treatment in heart attack ज़्यादा बेहतर है, जिसमें आपके फिजिशियन आपको क्लॉट ब्लस्टर इंजेक्शन जो सब जगह पे अवेलेबल होते हैं वो देते हैं और उसके तुरंत बाद 3 से 24 घंटे में आपको Primary Angioplasty वाली अस्पताल तक पहुंचाते हैं ताकि आपको बेस्ट ट्रीटमेंट मिल सकती है।
So at last, my friends, I would say follow healthy lifestyle, healthy diet, daily workout, exercise, take stress out of the life, stop smoking, stop tobacco. Most important thing in the heart attack, never ignore any abnormal symptoms. As I discussed before, heart attack में जितना जल्दी डिटेक्शन के बाद ट्रीटमेंट शुरू होता है उतना ही चांसेस ऑफ सर्वाइवल बढ़ जाता है। So always remember the symptoms, always be alert, be quick, stay informed and stay healthy. Thank you very much.